गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज के लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं semi group, order of a group and order of an element of group. तीन चीज़ें पढ़नी है, छोटी सी वीडियो होगी, जल्दी से देखते हैं। Semi Group क्या होता है, ठीक है, पहली चीज़ Semi Group। अब सेमी, जैसे आप लोगों को याद होगा हमने ग्रुप पढ़ा था। ग्रुप क्या होता है? एक एल्जेब्राइक स्ट्रक्चर जो चार प्रॉपर्टीज सेटिस्फाई करता है। ऐसी अबीलियन ग्रुप, अबीलियन ग्रुप क्या होता है? एक ऐसा एल्जेब्राइक स्ट्रक्चर जो ग्रुप की तो चार प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करता ही है, साथ में फिफ्थ प्रॉपर्टी कॉम्यूटेटिविटी को भी सेटिस्फाई करता है, ठीक है। मींस एल्जेब्राइक स्ट्रक्चर जो पांच प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करता है उसको अबीलियन ग्रुप बोलते हैं। ऐसे ही एक Semi Group होता है, ठीक है। Semi Group क्या होता है? जो सिर्फ दो प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करता है। तो एक एल्जेब्राइक स्ट्रक्चर चाहिए हमें, मींस एक नॉन एम्प्टी सेट चाहिए, एक बाइनरी ऑपरेशन चाहिए, दोनों को कंबाइन करते हैं तो वो क्या बन जाता है? एल्जेब्राइक स्ट्रक्चर बन जाता है, ठीक है। अब एल्जेब्राइक स्ट्रक्चर अगर दो प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करे, कौन कौन सी? Closure property, first closure property and second one is associative property. अगर उसने इन दोनों प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई कर दिया तो हम बोलेंगे कि ये क्या बन जाएगा? एक Semi Group, ठीक है। ऐसा एल्जेब्राइक स्ट्रक्चर जो क्लोजर और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करे उसको हम बोलते हैं semi group. Next is order of a group, ठीक है। अब ऑर्डर ऑफ अ ग्रुप को हम अलग अलग डिफाइन करते हैं, फाइनाइट ग्रुप्स के लिए अलग और इनफाइनाइट ग्रुप्स के लिए अलग। तो अब ये फाइनाइट ग्रुप्स क्या है और इनफाइनाइट ग्रुप्स क्या है? So group is divided into two categories majorly, finite groups and infinite group. अब फाइनाइट ग्रुप्स कौन से हैं और इनफाइनाइट ग्रुप्स कौन से हैं? देखो ग्रुप क्या है, एक सेट, सेट के अंदर एलिमेंट्स होते हैं। तो ऐसा ग्रुप जिसके अंदर फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स हों उसको हम बोलते हैं फाइनाइट ग्रुप, ठीक है। A group which has finite number of elements is called finite group and a group which has infinite number of elements is called infinite group. जैसे आप लोगों ने इंटीजर्स का सेट देखा था, ठीक है, कहीं पे हम जेड से नोटेशन दे रहे हैं, कहीं पे आई से नोटेशन दे रहे हैं, तो आप नेम से याद रखो कि इंटीजर्स का सेट हम लोगों ने देखा था। तो इंटीजर्स के सेट में आप मुझे बता सकते हो कि उसके अंदर कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स होते हैं? नहीं बता सकते, क्योंकि वो ऐसे चलता है, माइनस टू से पहले सारे नेगेटिव इंटीजर्स सारे होते हैं, फिर ज़ीरो, फिर सारे पॉजिटिव वाले भी। तो हमें क्या ये पता है कि ये कितने हैं काउंटिंग में? हम इनको काउंट नहीं कर सकते। तो ये क्या है? इनफाइनाइट ग्रुप। जिस ग्रुप के नंबर ऑफ एलिमेंट्स को आप काउंट कर सको that is finite group, और जिसको काउंट ना कर पाए वो क्या है? Infinite group. फाइनाइट ग्रुप का एक एग्जाम्पल था, हमने किया था वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, ये ग्रुप बना था under multiplication, binary operation multiplication लिया था और इसने ग्रुप फॉर्म किया था। इसके अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं? Three. So this is a finite group. तो अब हमने फाइनाइट ग्रुप पढ़ लिया, इनफाइनाइट ग्रुप पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे कि इन दोनों के ऊपर मतलब कैसे हमने बोला कि फाइनाइट ग्रुप का ऑर्डर कुछ और होता है और इनफाइनाइट ग्रुप का कुछ और। तो जब हम बात करते हैं फाइनाइट ग्रुप्स की, तो फाइनाइट ग्रुप का ऑर्डर अगर हमारे से पूछा जाए तो वो क्या होता है? Number of elements in that group. ठीक है, जैसे इसके अंदर थ्री एलिमेंट्स हैं, so order of this group is three. तो अगर मैंने जी से नोटेशन दी है तो ऑर्डर को जो नोटेशन मिलती है, या तो हम लिखते हैं ऑर्डर ऑफ जी या फिर ऐसे दो बार्स लगा के जी के अंदर उसको लिखते हैं। तो इसका ऑर्डर कितना होगा? थ्री। तो आप कोई भी नोटेशन यूज कर लो, मेजरली सब बुक्स में ये ऐसे लिखा होता है ओ ऑफ जी, इसको हम बोलते हैं order of G is equals to three. ठीक है, number of elements in a finite group is called order of finite group. और अगर इनफाइनाइट वो ग्रुप हो जाए तो उसके ऑर्डर को हम बोलते हैं कि उसका ऑर्डर क्या होगा? इन्फिनिटी। उसकी कोई डेफिनेशन ही नहीं देंगे। ठीक है, इनफाइनाइट ग्रुप के लिए हम कोई डेफिनेशन नहीं देंगे, हम सिर्फ क्या बोलेंगे, जिस ग्रुप के एलिमेंट्स को हम काउंट नहीं कर सकते उसके अंदर इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे, उसका ऑर्डर इनफाइनाइट होगा। Is that clear? अब एक टर्म आती है order of an element of a group. अब एलिमेंट का ऑर्डर क्या होता है? अभी ये तो पढ़ा पूरे ग्रुप का ऑर्डर। अब अगर मैं बोलूं कि ए इस जी का कोई एलिमेंट है, ठीक है, A is an element of G, तो अगर मेरे से पूछा जाए कि ऑर्डर ऑफ ए बताओ आप मेरे को कितना होता है, तो हम क्या बताएँगे? तो अगर G with respect to dot, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू मल्टीप्लिकेशन अगर ग्रुप है और ई उसका आइडेंटिटी एलिमेंट है, तो ऑर्डर ऑफ ए अगर हमें गिवन है कि ऑर्डर ऑफ ए एम है, तो इसका क्या मीनिंग है? A to the power M क्या होगा? Identity, where m is the least positive integer. हो सकता है एम से बड़ी किसी, मतलब ए की पावर में जिस एलिमेंट का ऑर्डर निकालना है उस एलिमेंट को कितनी बार मल्टीप्लाई करूं। ए की पावर एम का मतलब यही है ना कि ए को एम टाइम्स मल्टीप्लाई किया गया, क्योंकि यहाँ ऑपरेशन मल्टीप्लिकेशन था। तो ए को कितनी बार मल्टीप्लाई करूं कि मुझे आइडेंटिटी मिल जाए, कम से कम कितनी बार, ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि उससे ज्यादा बार मल्टीप्लाई करके भी मिले, जैसे वन होता है, ठीक है। अगर मैं बोलूं कि, अ, जैसे यही है, ठीक है, ये कहाँ गया, ये रहा हमारा group one omega omega square. यहाँ पे बोला जाए कि वन का ऑर्डर निकालो, ओमेगा का ऑर्डर निकालो, ओमेगा स्क्वायर का ऑर्डर निकालो, तो मैं ये भी तो क-, यहाँ की जो मल्टी, ये विद रिस्पेक्ट टू मल्टीप्लिकेशन ही होता है, और इसकी मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या होती है, वन, क्योंकि वन को ही सबसे मल्टीप्लाई करोगे तो हमें वन मिलेगा।
ठीक है, सो वन इसकी मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होती है। मींस मैं वन की कितनी पावर रेज करूं कि मुझे फिर से वन ही मिल जाए। तो मैं पावर वन रेज करूंगी तब भी वन ही मिलेगा, टू रेज करूंगी तब भी वन ही मिलेगा, थ्री रेज करूंगी तब भी वन ही मिलेगा। इसका मतलब ये थोड़ा ना कि आप ये बोल दोगे कि order of one is equals to three, नहीं, आप ऑर्डर ऑफ वन कितना बोलोगे, वन, क्योंकि सबसे छोटी पावर, ठीक है, कितना मैं यहाँ पे सबसे छोटी पावर रेज करूं, पॉजिटिव पावर, ठीक है, सबसे छोटी पॉजिटिव पावर कितनी रेज करें उस एलिमेंट के ऊपर कि हमें मल्टीप्लिकेट, हमें आइडेंटिटी मिल जाए। तो हमें यहाँ पे एक पावर रेज करके आइडेंटिटी मिली, तो हम क्या बोलेंगे, इसका ऑर्डर थ्री है। जैसे आप ओमेगा की बात करें तो अगर ओमेगा का ऑर्डर फाइंड करना है तो हमें पता है ओमेगा की पावर थ्री वन होता है, ठीक है। आप ओमेगा की पावर वन चेक करोगे ओमेगा होता है, ओमेगा की पावर टू चेक करोगे वो ओमेगा पावर टू ही होता है, ठीक है। पर ओमेगा की पावर थ्री जैसे आप करोगे वो वन होता है। सो ओमेगा का ऑर्डर कितना आएगा, order of omega is equals to three. ऐसे अगर ओमेगा स्क्वायर की बात करें तो ओमेगा स्क्वायर का ऑर्डर कितना होगा, आप इसके ऊपर वन पावर रेज करोगे तो क्या आएगा, ओमेगा स्क्वायर, काम नहीं बना। टू पावर रेज करोगे तो क्या आएगा, omega power four. Omega power four को आप लिख सकते हो ओमेगा क्यूब इंटू ओमेगा, और ओमेगा क्यूब वन हो जाएगा और ओमेगा ओमेगा ही रह जाएगा, ठीक है। अभी भी काम नहीं चला तो ओमेगा स्क्वायर की पावर थ्री रेज करके देखते हैं तो ये क्या बना, ओमेगा की पावर सिक्स। इसको आप ऐसे लिख सकते हो omega cube into omega cube, तो ये हो गया one into one, so this implies one. तो ओमेगा स्क्वायर का भी जो ऑर्डर है वो कितना आ गया, थ्री, ठीक है। अब I hope कि ऑर्डर क्लियर हो गया होगा। हम क्या करते हैं, अगर मल्टीप्लिकेटिव ग्रुप है तो हम बोलते हैं ए को कितनी बार, उस एलिमेंट को कितनी बार मल्टीप्लाई करें कि आइडेंटिटी आ जाए। सिमिलरली अगर एडिटिव ग्रुप होता तो हम कहते हैं ए को कितनी बार ऐड करें, मतलब A plus A plus A, तो हम क्या बोलते हैं M A is equals to identity अगर मिल जाता है एडिटिव ग्रुप के केस में तो क्या होता है, और एम क्या होना चाहिए, लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए, ठीक है, सबसे छोटा वाला होना चाहिए कि उतनी बार हमने उस एलिमेंट को ऐड किया तो आइडेंटिटी मिल गया, तो एम क्या बन जाएगा इसका ऑर्डर, ठीक है। तो जब भी मल्टीप्लिकेटिव ग्रुप दिया जाएगा आप A to the power M check करोगे, और जब भी आपको एडिटिव ग्रुप दिया जाएगा आप एम टाइम्स ए चेक करोगे कि आइडेंटिटी बनता है या नहीं बनता, ठीक है। I hope आप लोगों को ये तीनों टर्म्स क्लियर हो गई होंगी, semi group, order of a group and order of an element of a group. इन दोनों के बीच में बच्चों को बहुत कंफ्यूजन रहती है, आप लोगों को क्लियर रखना है कि ऑर्डर ऑफ अ ग्रुप क्या होता है, उसके अंदर कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं।
और order of an element of a group क्या होता है? अगर वो मल्टीप्लिकेटिव ग्रुप है तो उसको कितनी बार मल्टीप्लाई करें कि आइडेंटिटी मिल जाए, अगर वो एडिटिव ग्रुप है तो कितनी बार ऐड करें कि हमें क्या मिल जाए, आइडेंटिटी मिल जाए। और वो लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए, तो हम उस लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर को ही क्या बोलते हैं, उस एलिमेंट का order. So that's all for today, thank you class.